हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे और तैयार होंगे फिर से आज की क्लास के लिए। आज की क्लास में जब हम पढ़ने जा रहे हैं Area Related To Circles। अब Area Related To Circles का Introduction हमने पिछली क्लास में दिया है, ठीक है। तो जिन जिन बच्चों ने, जिन जिन लोगों ने वो Introduction नहीं देखा है तो एक बार आर्मी जल्दी से पिछली क्लास का रिवीजन लगा ले या फिर उसे दोबारा देख ले, और जिन्होंने नहीं देखा है वो ध्यान से देख ले। उसमें हमने बताया था कि Area Related To Circle में क्या-क्या चीजें होती हैं। तो स्टार्ट करें आज की क्लास। क्यों आर्मी तैयार है मेरे साथ? आर्मी को तो तैयार रहना ही पड़ेगा भैया, कोई मौका कोई, अ, रिहाई कुछ नहीं है, ठीक है, हर तरीके से तैयार, चुस्त एंड दुरुस्त। चलो तो आज की क्लास को शुरू करते हैं। अब देखते हैं आज की क्लास। आज की क्लास में हम एक्सरसाइज डिस्कस करने वाले हैं Area Related To Circles की। तो Area Related To Circles की एक्सरसाइज कौन सी है? Exercise 11.1। अगर मैं Exercise 11.1 की बात करूं, ठीक है, अगर मैं बात करूं Exercise 11.1, Exercise 11.1 में आपको दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर 1। एक बार जल्दी से आर्मी क्वेश्चन नंबर 1 को रीड करेगी। हाँ, एक बार पढ़ते हैं जल्दी से क्वेश्चन नंबर 1 क्या दिया हुआ है। कह रहा है find the area of a sector of a circle with radius 6 centimetre if angle of the sector is 60 degree. अब जरा देखो यार, कल हम आपको एक चीज बताए थे, कह रहा है एरिया फाइंड करो ऐसे सेक्टर का जिसकी रेडियस 6 हो और एंगल कितना हो 60। तो हम आपको कल सेक्टर बनाना सिखाए थे कि भैया जब भी आपको बनाना हो सेक्टर तो ये लो, ये लो और ये लो, हो गया एक सेक्टर। तो सेक्टर क्या होता है? सर्कल का टुकड़ा है। नहीं, सर्कल का टुकड़ा नहीं होता। आर्मी के लिए क्या है? पिज्जा, पिज्जा का स्लाइस है। तो <laughs> सॉरी, माफ कीजिएगा। हाँ, तो कहने का मतलब है कि ये हमारा क्या था? सेक्टर। अगर ये सेक्टर था तो हमारी आर्मी बता सकती है ये रेडियस होती थी 6 सेंटीमीटर, एंगल कितना दिया हुआ है 60 डिग्री।
कह रहा है फाइंड करो एरिया ऑफ सेक्टर। अब पूरा का पूरा सर्कल 360 डिग्री का होता है, जिसमें से ये वाला सेक्टर कितने का बना हुआ है, 60। तो यानी जो बाकी बच गया होगा वो 300 डिग्री का होगा। भाई 360 में से अगर ये सेक्टर 60 का बन गया तो जो बचा हुआ सेक्टर होगा सर्कल का वो कितने डिग्री का होगा, क्यों कितने डिग्री का होगा, 300। ठीक है, 360 में से 60 जब इसने ले लिया, पैसों में हिसाब नहीं भूलते हैं, एंगल्स में भूल रहे हो, मान जाओ यार। तो 360 में से जब 60 इसने ले लिया तो बाकी का जो बचा हुआ होगा 300। ठीक है, अब 300 वाला मेजर होगा क्योंकि वो बड़ा है, 60 वाला छोटा है, तो क्या होगा, माइनर। अब क्वेश्चन में लिखा नहीं है कौन सा, आपको खुद दिमाग लगा के समझ लेना है कि क्वेश्चन लिखे ना लिखे, हमें समझ आ गया, हमसे मांगा है एरिया ऑफ माइनर सेक्टर। अब माइनर सेक्टर का फॉर्मूला कल लिखवाए थे, थीटा बटे 360 इंटू पाई आर स्क्वायर. क्या लिखवाए थे कल फॉर्मूला, थीटा बटे 360 इंटू पाई आर स्क्वायर. तो भैया जिसने क्लास नहीं देखी पुरानी क्लास देख ले, और जिसको क्लास देखने की इच्छा नहीं है वो सीधा समझ ले कि फॉर्मूला क्या होता है, थीटा बटे 360 इंटू पाई आर स्क्वायर. वो बात अलग है, कल हमने निकालना सिखाया था कि आप इस फॉर्मूले को कैसे बना सकते हैं, अपना बना लो, फॉर्मूले को ही अपना बना लो ताकि कोई दिक्कत ही ना रहे। अब थीटा कितना है सेक्टर में, 60 इंटू पाई की वैल्यू क्वेश्चन ने लंबे चौड़े अक्षरों में बुक ने लिख के दिया है कि भैया क्या इस्तेमाल कर लेना, 22/7। आर का स्क्वायर मतलब जो भी वैल्यू are है उसका स्क्वायर। तो हमारी रेडियस क्या है, 6, तो हम लिख सकते हैं 6 का स्क्वायर, या फिर 6 को दो बार भी लिख सकते हैं, 6 इंटू सिक्स, यानी स्क्वायर होता है तो उसे दो बार लिख लेते हैं ना आपस में मल्टीप्लाई में। उसी तरीके से मैं चाहता तो 6 के स्क्वायर को दो बार लिख सकता था, 6 इंटू सिक्स। अब अगर 6 इंटू सिक्स करके लिख सकता था, नहीं लिखा वो एक अलग बात है। यहां 0 से 6 से 36 को कितनी बार काट दो, 6 बार। अब इस वाले 6 से 6 की एक पावर कट जाएगी, तो यानी हमारे पास जो वैल्यू बची वो बची 22/7 इंटू सिक्स। अब अगर इसकी आपस में आप मल्टीप्लाई कर दें, इस वैल्यू की मल्टीप्लाई कर दें, तो 22 छह दूनी बारह का दो कैरी लगा एक, छह दूनी बारह और एक तेरह, तो 132/7। क्योंकि आप एरिया निकाल रहे हो और एरिया में आपने रेडियस कितनी बार ली है, दो बार, इसीलिए एरिया जो हो जाएगा वो हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर, और यही आंसर है।
यानी आपका क्वेश्चन नंबर वन का फॉर्मूला लगा के वैल्यू रखनी है और फॉर्मूला लगा के वैल्यू रखते ही आपका क्वेश्चन नंबर वन का आंसर तैयार हो जाएगा 132 अपॉन सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। क्यों आर्मी, इतनी बात ठीक है, हैं? ठीक है या नहीं? ऐसे ही समझ रहे हो? हाँ, हल्के में नहीं लेने का, मैं कह रहा हूं पढ़ लो ना, तो एक एक को देख लेना, घर तक आऊंगा, घर तक आके मारूंगा सबको, ठीक है? एक एक को बता रहा हूं, पढ़ लो। चलो, तो यानी हमने समझा कि क्वेश्चन में सीधी वैल्यू दी हुई थी, फॉर्मूला लगाओ और आंसर पाओ, है? कोई दिक्कत है क्या? आंसर मिल रहा है फॉर्मूला लगा के, तो कोई परेशानी है क्या? परेशानी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अब चलो जरा क्वेश्चन नंबर टू पर, जरा देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है। तो भैया क्वेश्चन नंबर टू बड़े बढ़िया शब्दों में कह रहा है, find the area of a quadrant of a circle whose circumference is 22 centimetre. कह रहा है ऐसे सर्कल का एरिया बता दो, भैया बताना तो सेक्टर का, सॉरी, ऐसे सेक्टर का एरिया बता दो, भैया बताना तो पड़ेगा, पूछ ले, आता हमें भी नहीं आता तो मैं भी नहीं, देखे ले तुक्का ही मारे ले, क्या पता तुम में से और हम में से किसी का फिट ही बैठ जा। अच्छा, बात है क्वाड्रेंट की। क्वाड्रेंट क्या होता है जरा पहले ये समझो। अब अगर क्वाड्रेंट आपको समझना है तो चलो भैया, अच्छा हमसे पंगा, रुकिए जरा, हाँ आया ना सही लाइन पर। तो आपसे मांगा है एरिया ऑफ क्वाड्रेंट। अब क्वाड्रेंट क्या होता है, किसी भी सर्कल के ऐसे करके चार टुकड़े कर लो। अब किसी भी सर्कल के चार टुकड़े, और ये चारों टुकड़े क्वाड्रेंट्स कहलाते हैं। अगर आपने पढ़ा हो तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, ये सेकंड क्वाड्रेंट होता है, ये थर्ड क्वाड्रेंट होता है और ये फोर्थ क्वाड्रेंट होता है। ये आपने पढ़ा होगा, ठीक है, ये आप सभी ने पढ़ा होगा कि कोई कार्टेशियन प्लेन होता है, एक कार्टेशियन प्लेन यानी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस जब एक दूसरे को डिवाइड करती हैं तो कितने खाने बना लेती हैं? चार। कितने खाने बना लेती हैं? चार। और उन चारों को क्या क्या कहते हैं? First quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. हाँ भाई, मिल गए चारों क्वाड्रेंट। भाई मुझे लग रहा है तुम ऐसे नहीं मानोगे, तुम्हें वो प्रेम कहानी सुनानी ही पड़ेगी, है? प्रेम कहानी सुनने चाह रहे हो तुम सब। कैसे शायरी, शायरियों में सुनोगे?
चलो देखते हैं भाई, शायरियों में सुनाते हैं तुमको, एक प्रेम कहानी सुनाएंगे, ठीक है, गजब की प्रेम कहानी, बस दिल से ना लगा लेना है, दिल से मत ले जाना बस। चलो सुनानी पड़ेगी, अब बनानी पड़ेगी, बना, बना के मतलब कहने का मतलब है कि यार तैयार करनी पड़ेगी, है कहानी तो पता है उसके, वो करने पड़ेंगे भैया, समझ नहीं रहे हो तुम, आशिकी का मामला है। चलो बात समझ आ गई भैया कि ये चारों ही हिस्से क्या होते हैं, क्वाड्रेंट। तो कह रहा है इसमें से किसी भी क्वाड्रेंट का क्या बता दो, एरिया बता दो। हमने कहा भैया ठीक है, तेरी बात हम भला कैसे टाल सकें, हैं भाई, अपनी आर्मी या अपने सवालों की बात भला हम टाल सकते हैं क्या? नहीं तो जरा क्वाड्रेंट देख लेते हैं, यूं नहीं लेंगे भाई, लाल तो चला रखा है, नीला। मैंने मान लिया मैं इस क्वाड्रेंट का निकालना चाहता हूं। अगर मैं इस क्वाड्रेंट का निकालना चाहता हूं एरिया इस सेक्टर का, जो कि एक्चुअल में क्वाड्रेंट है लेकिन किस शेप में है, सेक्टर की शेप में। आपको बता दूं हर क्वाड्रेंट का एंगल कितने डिग्री का होता है, 90 डिग्री। क्वाड्रेंट देने का उसका मकसद ही यही था, वो सीधा सीधा नहीं बताकर आपको उलझा कर बताना चाहता था कि जो थीटा है कितने डिग्री का है भैया, 90 डिग्री का है। ब्लू थीटा कितना दिया है, 90। अगर थीटा 90 दिया है, चलो भाई थीटा 90 दिया है तो कह रहा है बता दो सेक्टर का या क्वाड्रेंट का एरिया। आ जाओ भाई, आ जाओ भाई, देख लेते हैं क्वाड्रेंट का एरिया। उससे पहले उसने कहा था सरकमफेरेंस कितना है, 22। अब किसी भी सर्कल का सरकमफेरेंस, ठीक है, सरकमफेरेंस 22 दिया हुआ है। अब किसी भी सर्कल का सरकमफेरेंस 2 पाई आर होता है। 2 पाई आर की वैल्यू 22 दी हुई है, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात होती है, 22 से 22 काट दो, 7 डिवाइड से उधर मल्टीप्लाई में और 2 मल्टीप्लाई से डिवाइड में, तो ये हो जाएगी आर की वैल्यू सेवन अपॉन टू सेंटीमीटर। भैया इतनी आ गई। अब अगर हमें आर की वैल्यू मिल गई, एंगल मिल गया, तब हम इसका सेक्टर का एरिया निकाल सकते हैं। कैसे भैया? फॉर्मूला लगाकर, एरिया ऑफ क्वाड्रेंट। अब मैं इसे क्वाड्रेंट कह सकता हूं या फिर क्या कह सकता हूं, माइनर सेक्टर। माइनर क्यों बना? क्योंकि ये तो 90 डिग्री का हिस्सा लिया, ठीक है। फॉर्मूला आपको लिखवाई दिए थे, थीटा बटे 360 into pi R square, theta बटे 360 इंटू पाई आर स्क्वायर. अब हमने माइनर ही क्यों लिया? क्योंकि हमें तो सिर्फ 90 डिग्री वाला लेना है, बाकी इतना बड़ा हिस्सा ये जो है इतना तो बचा हुआ है, और जो बचा हुआ है वो हिस्सा क्योंकि बड़ा है तो इसका मतलब ये माइनर रहा होगा और दूसरा वाला कैसा सेक्टर है, मेजर सेक्टर है। ठीक है, हाँ ठीक है।
सही पकड़े हैं। अब थीटा की वैल्यू कितनी थी? 90 इंटू पाई की वैल्यू 22 अपॉन सेवन है, इंटू are की वैल्यू सेवन अपॉन टू है, स्क्वायर है तो उसे कितनी बार लिख लो, दो बार। एक सात से एक सात काट दो, जीरो से जीरो काट दो, नौ से छत्तीस को चार बार काट दो, चार दो से इसे ग्यारह बार काट दो, और कुछ कट रहा है क्या? नहीं। इलेवन की मल्टीप्लाई अगर सेवन में हो जाएगी तो ये हो जाएगा सेवेंटी सेवन, फोर की टू में हो जाएगी तो ये हो जाएगा एट, तो यानी एरिया ऑफ माइनर सेक्टर कितना आ रहा है सेवेंटी सेवन बाई एट, यानी एरिया ऑफ माइनर सेक्टर आ रहा है seventy seven by eight centimetre square. इसी बात पे, इसी बात पे लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट, हाँ मुझे नहीं पता, लेकिन वो जो सब्सक्राइब का बटन है और वो जो लाइक है वो दब जाना चाहिए, शेयर तो सब में हो ही जानी चाहिए। हाँ कैरी मिनाटी भाई, चलो भाई इतनी बातें हैं ग्यारह, तो क्वेश्चन हमने कर लिया क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू भी सिंपल इजी, कोई दिक्कत नहीं। अब अगर क्वेश्चन नंबर टू पढ़ लिया तो चलो भैया आगे चलते हैं, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। क्या पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। अगर हम क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें तो क्या दिया हुआ है, कह रहा है length of a minute hand of a clock is fourteen centimetre. कोई क्लॉक है, कोई हमसे घड़ियां मांग रहा है, घड़ियां, उसको घड़ियां तो देनी पड़ेंगी ना। कोई क्लॉक है, उस क्लॉक में कह रहे हैं भैया कोई सेंटर रहा होगा, सेंटर से जो मिनट हैंड है, मैंने मान लिया ऐसे करके, ये रही मिनट हैंड, कह रहा है इस मिनट हैंड की जो लंबाई है वो 14 सेंटीमीटर है। अब थोड़ी देर में मिनट हैंड घूम के यहां आ जाएगी ना। कह रहा है find the area swept by the minute hand in five minute. तो कह क्या रहा है कि पांच मिनट में वो घड़ी की सुई यहां से सपोज यहां आ गई, तो मैंने मान लिया यहां से यहां आने में उसे ट्रेवल करने में उसे यहां से यहां तक आने में कितना टाइम लगा, फाइव मिनट का। तो कह रहा है बताओ फाइव मिनट में इसने ये जो एरिया है सेक्टर का ये कितना बना लिया होगा, ये वाला एरिया मांगा है। कह रहा है भैया पांच मिनट में जो इसने एरिया स्वेप्ट, एरिया स्वेप्ट का मतलब है जो एरिया बना लिया, बताओ वो कितना होगा। तो हम क्या मना कर रहे हैं भैया, बता देंगे, लेकिन उसके लिए ये पता होना चाहिए कि जो मिनट हैंड है, लिख लो इस बात को, इंपॉर्टेंट करके लिख लेना, बहुत जरूरी बात है कि जो मिनट हैंड होती है ना आपकी, सुई वाली जो मिनट हैंड होती है, वो एक मिनट में छह डिग्री बनाती है।
कितना बनाती है? एक मिनट में 6 डिग्री। अब अगर एक मिनट में 6 डिग्री बनाती है तो आपका तो खेल 5 मिनट का था, तो 5 मिनट में क्योंकि इधर 5 से मल्टीप्लाई की तो इधर भी 5 से मल्टीप्लाई होगी, तो 6 पंजे कितनी डिग्री हो जाएगा? 30 डिग्री। यही आ गया आपका थीटा। तो 5 मिनट में एंगल कितना बना? 30 डिग्री का, तो वही आपके किसकी वैल्यू हो गई? थीटा की। तो हमारी आर्मी को थीटा की वैल्यू मिली नहीं मिली? तो बिड़ू लोग जब थीटा की वैल्यू मिल गई, आर आपको पहले से 14 दे ही रखा था, आर की वैल्यू पहले से ही 14 दे रखी थी, तो जब आपको ये दो वैल्यू मिल गई तो आपसे मांगा है एरिया ऑफ सेक्टर। कौन सी बड़ी बात है भैया, आपसे मांगा है एरिया ऑफ माइनर सेक्टर। अब 30 डिग्री है तो माइनर ही होगा, क्योंकि बाकी का बचा हुआ तो 330 डिग्री हुआ। अब 330 वाला तो माइनर नहीं हो सकता, वो तो मेजर ही बनेगा। तो फॉर्मूला लगा लिया थीटा बटे 360, तो थीटा 30 डिग्री का है, ये 360 है, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात है, आर स्क्वायर यानी आर की वैल्यू को दो बार लिख लो, स्क्वायर की वजह से दो बार लिख लिया, 14 इंटू 14। आर्मी 7 से 14 को कितनी बार? दो बार, 0 से 0, इससे 12, 12 से 2, 2 से 12 6, 2 से 3, 2 से 11, और भी कुछ रह गया क्या काटने को है बड़ू? अब 14 की मल्टीप्लाई अगर 11 में कर दी जाए तो 154 और नीचे बचा हुआ है 3, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो मतलब इस एरिया यानी इस घड़ी ने जो 5 मिनट में एरिया बनाया, घड़ी ने बनाया भैया 154/3 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये रहा भैया आंसर। ठीक है, तो आर्मी आज हमने पढ़ा और आज हमने सीखा, क्या सीखा कि भैया कैसे रेडियस और एंगल की मदद से हम किसी भी माइनर सेक्टर का एरिया निकाल सकते हैं। अब हमसे कभी भी माइनर सेक्टर का एरिया पूछेगा तो हम निकाल देंगे, कतई निराश नहीं होने देंगे, हैं, निराश होने भी नहीं देना है रे। आज के बाद जब भी पूछा जाएगा तो आपको एरिया बता देना है, आपको पता होना चाहिए। अब अगर आपको पता होना चाहिए एरिया आप बता सकते हैं, तो चलिए जरा आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 पे चलने से पहले हम आपको कुछ क्वेश्चन देना चाहते हैं। ठीक है, हमारी पर्सनल इच्छा है कि हम आपको एक क्वेश्चन दें। क्वेश्चन है find the area of sector whose whose angle is 60 degree and its radius, its oh sorry, and its radius is radius is 21 centimeter. यानी यहां आपको एरिया बताना है उस सेक्टर का जिस सेक्टर का एंगल 60 डिग्री हो और उसकी रेडियस कितनी हो, 21 सेंटीमीटर हो। हाँ भाई, तो मेरी आर्मी इस सवाल को कर दिखाएगी, कर गुजरेगी भैया। ये क्या तुम ऐसे हजार दे दो, हमारी आर्मी को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसने हमारी आज की क्लास पढ़ी है और अगर आज की क्लास उसने ध्यान से पढ़ी है तो दे दो भैया जितने सवाल देना चाहो, हैं, हमें फर्क नहीं पड़ता। क्या कह रहे हो, चिकने गड़े हैं, चिकने गड़े हैं, पिट के फर्क नहीं पड़ा माँ, माँ से, पिता से, यानी पिताश्री से, पिताजी से, ठीक है, माता श्री से, जब इनसे फर्क नहीं पड़ा तो तुमसे क्या पड़ेगा। अरे तुम्हें तो भगवान की मार से ना पड़ा हो कभी, है, ठीक है, सुधर जाओ। चलो, तो अगर बात करें इसकी तो यहां लिखो find the area of sector whose angle is 300 degree and its radius is 7 centimeter. Question आपको दिया है दो, ये दोनों क्वेश्चन आपके होमवर्क हैं। आप क्लास कंप्लीट करने के बाद इन दोनों क्वेश्चनों को जरूर करके देखेंगे, 100% आपको ये दोनों क्वेश्चन करके देखने हैं। अगर आप इन दोनों क्वेश्चनों को करके देखोगे तो दोनों क्वेश्चन करने से क्या फायदा होगा। पहला बेनिफिट, पहला बेनिफिट आपको कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा। दूसरा बेनिफिट, फॉर्मूला याद हो जाएगा। तीसरा, इसमें एक बहुत अच्छी बात छुपी हुई है इन क्वेश्चनों में, वो क्वेश्चन करने से आपकी बाहर आ जाएगी और आपको पता चल जाएगा कि आपको वो बात आती है या नहीं आती, यानी बहुत सारी चीजें यहां पर पता चल जाएंगी। अब पता चलेगा, बिल्कुल पता चलेगा भैया, क्यों नहीं पता चलेगा, है।
पता तो लगा के मानेंगे, तुम कुछ भी कर लो बेटो, पता तो लगा के मानेंगे, हैं। तो चलो ये दो क्वेश्चन दिए हुए हैं आपको, आपको इन दोनों क्वेश्चंस को कंप्लीट करना है। तो इन दोनों क्वेश्चन को कंप्लीट करके लाइएगा। आज की क्लास के लिए इतना ही, बाकी हम आपसे अगली क्लास में पूछेंगे कि आपने क्वेश्चंस किए या नहीं, और जिसने नहीं किए हैं ना, एक एक को थपड़ा देंगे, घर आके पीटेंगे बेड़ा, छुप लेना जहां छुपना है, घर में घुस के मारेंगे, ठीक है। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, करते रहिए, हैं, और तब तक के लिए बाय।